Indian Informative Studio में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ यासिर। हम बात कर रहे हैं मंदी की। देश की आर्थिक मंदी के बारे में तो सबको ही पता है कि देश की आर्थिक मंदी का क्या हाल है। जीडीपी जो है हमारा वो पहुंच चुका है पाँच तक। जी हाँ, जीडीपी जो है हमारा घटकर पहुंच चुका है पाँच तक। बहुत सी इसकी बातें हैं, बहुत सी इसकी वजह हैं, उनको हम डिस्कस करेंगे अपनी अगली वीडियो में। लेकिन इस वक्त मैं मंदी का असर आपको बता दूं कि मंदी का असर जैसे और इंडस्ट्रीज़ पर पड़ रहा है, इस तरीके से ऑनलाइन फूड इंडस्ट्रीज़ में भी इसका असर दिख रहा है। Zomato Zomato जो है एक फूड चेन है, जो कि फूड डिलीवरी चेन है, जो फूड डिलीवर करती है, हमारे घर तक जो है फूड डिलीवर करती है, तो उस पर भी इसका असर देखने को मिला है। आठ तारीख में, जी हाँ, आठ तारीख में जो है Zomato कंपनी ने अपने 540 जो एम्प्लॉय हैं उनको जो है वो नौकरी से निकाल दिया। 540 एम्प्लॉय को जो है वो नौकरी से बेदखल कर दिया, उनकी नौकरी जो है वो ख़त्म कर दी। ये मंदी का असर देखने को यहाँ मिल रहा है। हालांकि Zomato कंपनी ये कह रही है कि हमें एम्प्लॉय की ज़रूरत अब नहीं है, क्योंकि जो हमारा कस्टमर सपोर्ट है, कस्टमर सपोर्ट में पहले जो 15 परसेंट के आसपास जो थी वो शिकायतें आती थी, जिसको रिसॉल्व करने के लिए हमने कंप्यूटर सपोर्ट्स में इन लोगों को बिठाया था, लेकिन ड्रामेटिकली जो है वो चेंज हुआ है। अब सिर्फ शिकायतें जो हैं वो 7.5 परसेंट रह गई हैं, रेजोल्यूशंस जो हैं वो अच्छे हो रहे हैं। अब जो है हमें इतने एम्प्लॉय की ज़रूरत नहीं है। हालांकि Zomato कंपनी ने ये भी बताया कि हम दिन पे दिन जो है वो प्रोग्रेस कर रहे हैं, कंपनी प्रोग्रेस कर रही है, तो आर्थिक मंदी से इसका कोई भी जो है वो डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, ऐसा Zomato के जो आला अधिकारी कह रहे हैं। लेकिन हमें तो ये असर मंदी का ही लगता है। क्यों? आ, जो नौकरियां अगर किसी की ख़त्म होती हैं, और हम जानते हैं कि एक नौकरी से कम से कम जो है पाँच लोग पलते हैं। अगर हम डेटे के हिसाब से बात करें तो 540 लोग को अगर हम मल्टीप्लाई करें पाँच से, तो आप समझ सकते हैं कि सिर्फ वो नौकरी ही ख़त्म नहीं हुई है, बल्कि उनके साथ जो लोग जुड़े हैं वो लोगों के भी नुकसान उठाना इसमें पड़ेगा। उन लोगों को भी काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें और परेशानियाँ आएंगी। हो ना हो ये असर जो है वो आर्थिक मंदी का ही दिख रहा है। तो फिर किसी और इन्फॉर्मेटिव न्यूज़ के साथ आपके साथ होगी मुलाकात। आप बने रहिए Indian Informative चैनल के साथ। जय हिंद।